बच्चों कल हमने पढ़ा था तने द्वारा नए पॉज़े की अप्ति है और वो टापिक हमारा खत्व हुआ था ट्यूबर अब आज टापिक तने के द्वारा है प्रोडक्शन बेटेटु प्रोपागेशन करशन होता है वो हम आज अग्रे टापिक में देखते हैं सकर सकर का मतलब होता है अन्ता भूस्तारिया अन्ता भूस्तारिया और यह टापिक अन्ता भूस्तारिया अन्ता मतलब अन्ता भूस्तारिया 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 अन्ता भूस् अप्धान को लाव सकतर इसका हवारा में था में था में था हुदीना हुदीना आप विर्मी कसी जन है आप लोग इसका जूस बनागर भी सकते हैं मनमस्दिक सब्सक्राइब तर बंधा आइन प्राय उसक्रम प्राय उसक्रम फ्राय उसक्रम गुल्दावदी गुल्दावदी और बंधाच्डूम सकर के पुदारणां इनका ये तना है, मुक्ह तना, ये भूम के अंदर होता है, और मुक्ह तने से ही इसकी साथा भूम पर छैतिर ने बनती है, अब एक चत्र से देखिए, मुक्ह तना, ये इसकी रूट्स, ये साल, और इसी से ये छैतिर साथा ने कलती है, अब अस्थानक जड़ वक्सित होती है, अब अस्थानक जड़ ने कलती है, ये मेंट प्लांक है, मेंट प्लांक से ही एक ब्रांच निकलती है, एक साथा निकलती है, और छाती जाचे भड़ती हुए, भूम इसे माहा आ रहा है, और भूम से माहा निकल कर एक नय पौधी के रोप में वक्से तुणाएगा, देखा ये इस पाम में तार्ट इम्मेर प्लांक माद प्लांक है, माद प्लांक से ब्रांच से छाती निकलती है, और छाती निकलती है, और ये छाती ब्रत्य करते हुए, म्रदा से बाहर आपने पहुदे को प्लिक्सित हो जाती है, बाव भी ये शाका यहां से प्लता करती है, अलाव जाती है, तूट जाती है, और ये जड़े म्रदा से, मिनरल्स और वाटर, अब जोट परती है, और इससे म्यापोरा बन्याद, तो आप लोगों ने समझा, सकर अन्ता बोस्तारी क्या बुटा है, इसका उड़ा रहा है, मिन्ता, क्राव सेंथमं, मिन्ता अबलब को दीना, और क्राव सेंथमं मत्लब गुलता हुदी, बोस्तार शकर, दोनों शकर की अग्जामती है, अगला काविछ, इसी में तने का बोस्तार प्रोडक्शन है, रणा, इसे उपर भूस्तारी क्यादे, रणा, उपर भूस्तारी क्यादे, उपर, मतलब उपर, भू, भूमे, अस्तारी, खर्मा, मतलब बच्चो, इस प्रकार के तने मुम के ऊपर छर्ती जवस्ता में ग्रोड करते हैं, बढ़ते हैं, विसर्पी तना होता, रणा के एक्जांपल में इसके पतार में आख जड़े से, इसे खट्टी गूटी करते हैं, खट्टी गूटी, जिसर्पी गाम में सायल समय होंगेटी उल्फा नाहें, तीन-तिन पत्या होती, बड़ी मोटी और मानसल पत्या होती, अभी हम असका चत्र गताये हैं, आग्येलिस, खट्टी गूटी, हाट रूप कुटाये, हाट रूप कुटाये, इसे ब्राह्मिन को दिखाने हैं, साइनो डाम, साइनो डाम, ये दो घास हैं, दो घास, आई ओनिया बटादस, इत्विजा बहुत निकाले आप सिल्प कुटाइट, सकर कंद का बनस्वतिक नाम आई ओनिया बटादस, आग्येलिस, खट्टी गूटी, हाट रूप कुटाये, रूप कुटी, साइनो डाम, दूब घास, आई ओनिया बटादस, इत्विजा बटादस, ये सभी रणर की पुदार्ण है, आयसे तने भूमे पर छाते, ग्रोध करते हैं, देखिए गया, आयसे तने भूमे पर छाते, ग्रोध करते हैं, रूप करते हैं, और ये ग्रोध करते हैं, और इनके नोट से आपस्थानिक जड़े निकलती है, इस तरह आपस्थानिक जड़े निकलती है, ये रणर अस्मा, ये पर दिया, ये रट्टानि lands bana जड़े निकलती है, ख़स तरहुर करते हैं, ये व्रोध करते हैं, ये ये फिलवानी विलगे रछृत।, ये अनल सक्तरणीक जड़े हैं, ये जड़े हैं, ये उनकरते हैं, ज sua स्व़स्वना हैं ये पर दीकर्क सभृता हैं, ये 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 लेव जी रूप अब आपने देखां कि ये किस प्रकाल से इसका पमाद भूमे के उपर उपर चाती रवस्ता में ग्रोथ करता हुआ अब बनाती है और इसी के उपर की तरह कुछ कर्या व्यक्सित होकर नया पौधा बना यह नया पौधा बन जाता हुआ बाद भी यह रणर यहां से टूट जाता है और रणर यहां से जब टूट जाता है तो यह प्रशक पौधा सुतंत पौधा बन जाता है रनर यहां भी पूट जाता है यह सोतंत्र वजा बन जाता है इस पुदाइब से उपर पहुतारी रनर के बार किस नय पौद्री की उपस्ति हो जाते हैं कोई किलियर कि आपके बना गुआ हो आप हमसे द्वारा पड़े होगा पूछ सकते हैं या जैसे विए आप हमसे इसे पूछ सकते हैं हम आपकी हर सबस्था गत्मनाद करें कि सकर के बार कि रनर के बार तन्य का दूसरा रूप है इस टोरन इस टोरन बूस्तारी यह अंता बूस्तारी उपर बूस्तारी और यह है इस टोरन बूस्तारी सपर के इंपोर्डर ने बूर्ड के लिए रनर के है और इस टोरन के लिए देखिए एक तोनर क्या हो देखिए एक तोनर क्या हो देखिए इससे जिमक लता है इसका दूरा तोनर कि दिशा में जूमका के तरह नजर आता है इसलिए इसका नाम है तोसित जो राज भनग लगा बेला, चमेली, म्यूसा, म्यूसा को बनाना है यह नि म्यूसा केला को कहा लगा केला, चमेली, बेला, पार्शी, फ्लोरा, धुमक लगा ये इस तोला के गदाने है ये इसका छिप्र भी आप देशिते हैं ये ब्रदामन च्छांति ब्रत्धी करने वारे विसत्ति पना हैं लेकिन इनके अतने म्रदा से उपर अप्रबाते हैं इस प्रगात से देखो बत्तों ये नोड़ा नोड़ के पास से अब अस्थानक जड़न नकलते हैं और ये ब्रदा जोड़कर है उपर के तरब ये बढ़ जा इसी काणा पिश्टोलन है पिश्टोलन क्या है बरस्तारी अब ये शाति विसर्पे रूप में आगे बड़ेगा एक प्लांट दिया हुआ ये अड़ांटी से सुरूट हो गए इस तोलन हो गया अब ये तोलन जवाले बड़ेगा इसमें किसी स्थान पर अपस्थानक जड़न वक्सित उजाएंगी और यही से करिया वक्सित होगी और इने करियों के अंपर से नड़ा और न्यूप्लान बन जाएंगा अब ये इस तोलन जवाले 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 तोलन ज पूछ लेह इस टोलव देख सकते हैं यह भी चर्थि विसर्थिक तमाने भुमें के चर्थि जब ब्रोद करता है ये कहीं पर उपर की तरफ उठी जाता है यहीं इसका जड़ब है और यहीं तोलब के पास में जड़ब वापस्थानरी जड़ब और उपर की तरफ ये कलियां बन जाती हैं तने जोदन से तूट करके ये जड़न म्रदा से मिंडल वातर अपज्वार करती हैं और पर ये स्वतत्र गौदा बन जाती है ये होगा आप इश्व कोड़ा है तने दोरा अगला प्रोडक्शन है जिसका नाम है आप्षण इसे भू प्रसारी बासकते हैं भू प्रसारी बागरा है आप्षण आप्षण क्या है तो बच्चो आपसट हम आपको बता रहे हैं आपसट क्या हो रहे हैं आप लोग जलकूंगी का नाम सुने हैं क्यों सुने हैं जलकूंगी इस लोग इसको एक और लिया गाते हैं इक और उसे 13 गाल कहते हैं 13 गाल इसे गाल का आपको नोट एक रहाट करें रहाट जलकूंगी को तेरा राव बंगाल कहते हैं और तेरा राव बंगाल इसलिए करते हैं क्योंकि यह इतना तीजी से बढ़ता है कि कुछ ही समय में ही पूरा जड़ा से ढख लेता है इसकी पत्या और पत्या में बड़ी सुन्दर होती है इस पाध्य को यूरोपी देशों से संदर्ज की कारण भारत में लाव गया और इसे बंगाल की कुछ जलासे में लगा दिया गया देशी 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 पूरे बंगाल की जलासे में जलकुंभी चारो तरब जलकुंभी पर इससे लागतों कुछ हुआ नहीं हानी जरूर होगे हमारे जर्ण प्रवज़ता इससे जरूर प्रवाबद होगे और विग्जाच प्रवाबद ही क्योंकि जनी समधाय में जो बिविद प्रकारिके लगी महजूद होते हैं और दूपर जनी को अधेवे महब पर महजूद होते हैं उनका बना सो जाता है के वाल एकॉर्णिया हुआ कि कोर्वी आ की कव्हलिया वा है मिरा बहुत तेज होती है और बास्तो च्रवज़न की ने परमी में जासे कुछी ही नौए सु सुूद जाता है और वहां पार जो जलासे खाँ अब वो हरे भरे मादान का रूप दे लेगा है क्योंकि इस जलासे शुपने के बाद दूथरे प्रकार की पौधों की उपत्ति होगी उनके नत्मने के बाद तो अबले प्रकार के पौधे आएंगे तो अंत्य में वो जलासे एक हरे-खरे मायदान का रूप लेगा यह क्रिस्तिया है पिस्टिया भी एक जलीप वदा है जलीप वदा पिस्टिया जलीप वदा एक और निया जल्कूंदी दोनों के आपसर में छोटे-छोटे नोड होती है थोटे-छोटे पर्व पाया अब वो पर्व का से बता है देखे ये जल्कूंदी की पक्ते है ये जल्कूंदी की पक्ते है बहुत से संदर पक्ते हैं ये बहुत ही आगर्चों यहां से इसकी दोर और ने अप्सेट से अब पस्था में प्रेड़ा विकलती है इस तरह से ये पौधा पहा प्रेजी से ही प्रोज करता है ये अद्वांटीस्यास रूट है ये इसका आप्सेट ये आप्सेट हो गया जदी को अदार और ये अज़की नोड है नोड वतला ये इसका प्रड़ एक नोड ये और एक नोड ये दो नोड इस दो नोड की बीच के इस स्थान को इंटर नोड भी काते हैं और ये इंटर नोड आप्सेट है इसके नोड यानि पर्व छोटे छोटे होते हैं और जहां जहां पर इसकी पर्व संध्याद ये होती हैं यही से कुछ अपस्तानिक जड़े निकल आती हैं और इसकी उपर के तरफ पत्या संभूहों में लगी होते हैं उस समय बाद, जैसे ये इसकी जड़क कीचण में चली जाती है, इसका आपसे भी विखणित हो जाता है, विखणित होने के बाद, फिर ये आपसे नागे बढ़ते, फिर ये जड़क को विक्सित करता है, फिर ये जड़क कीचण में चली जाती है, और फिर नहां से इस तरह स नए पॉधिय का नर्मार नरंतर दोता रहता है और इपर्णिया अपनी सीवा से कहीं अधिक बहुत दीजी के साथ ब्रत्ति करता हुआ, पूरे के पूरी डिलासे में कर जाता है आपसेट, तो आपसेट का उदा रहा है, आपने देखा, पिस्टिया इपर्णिया जलकुंभी और पिटिया दोनों उदारण हैं आपसेट, तो हमने आपको सकर, रनाप, इस्टोलर, आपसेट, इनमें से साथ मोंच लेखने के लिए बोर्ट पर अच्छा में आता है, इसलिए इनको आप सभी लोग धान से जरूर पड़ाएँ, आपसेट के बार, अब जो अगला का प् वो है पत्र बलिपा के लार जिसे बल्विल कका है, बल्विल्स पत्र बलिपा बार अब आता है, पत्र बलिपा पत्र कलिका करते हैं किसे हैं लीविदा में दिरूती है अईसर कलिका है जो भोजन का संचे करती है उनको करते हैं बलकिल पत्र कलिका है ये पत्र कलिका है ज़र प्लांट से तूटकर प्रथा बजाती है और नम भूमि पर फिरकर अंपूल बाता बनेगे नया पौधा बनाती हैं पत्र कलिका है पत्र कलिका आप आनियल और गार्लिक मतलब प्यार अब लेक्शन के सल्कों में इस तरह के बल्विस बंते देखे जा सकते हैं रतालू दायोस्पूरिया बल्विदेरा अग्यांपला आप में लेगे दायोस्पूरिया बल्विदेरा यह है रतालू में रतालू में दायोस्पूरिया बल्विदेरा रतालू में प्यार और वेर्षन के शल्क पत्रों के कच्छस्त कलिकावन को भी देखा जा सकता है बल्विदेरों को यह बदेर एक चित्र से भी आप खमाश सकते हैं देखे मैं आपको बताता है अब आप इसको यह पत्र कलिकावा बल्विदेरा और यही से देखां यह बार बल्विदेरा यह पत्र कलिकावा यही पत्र कलिकावा यहां से यह पत्र मैंसका यह पत्र कलिकाव तने से तूटकर मुब पर गरगाती है और पूलवात आपके अंत्रा दारा नौए पॉदिक को जंट देती है बल्विल से तो बल्विल समझ गया आपको दोनों के प्रशन से तलिगाएं भी इसी प्रकार से निकल आती है तो यह समझ में आ रहा है यह जित्र आप लोगों को पास जो पीडियाप दे गई है कि नोट्स आपके पास अवलिबल होगा है तो यह नोट्स आप सभी लोग अपने तेयर कापी में तयार कर देंगे और क्लास में इस तरह से हर दिन आप इसे समझते रहें तो था दिए चो अब आज की बाद क्या अब मंडे